नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है राजस्थान शिक्षा समाचार के इस वीडियो के अंतर्गत। आज है 6 अगस्त 2022 और आज से संबंधित बहुत ही शानदार जो है धमाकेदार आपके लिए है जो कुछ गुड न्यूज है, कुछ नई अपडेट्स हैं और VDO रिजल्ट के अंदर जो पीछे रह गए थे उनके लिए भी अच्छी खबर लेके हाजिर हो चुका हूं। तो सबसे पहले तो एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे रहेगा कि अगर आप इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और इस वीडियो को आगे जरूर शेयर कीजिएगा जो भी इन वैकेंसीज की तैयारी कर रही है या इनकी अपडेट के लिए जो है वेट कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम जो है कौन-कौन से पॉइंट या मुद्दों के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो राजस्थान में आगामी जो नई भर्तियां हैं उनके ऊपर डिस्कस करेंगे। राजस्थान के अंदर ldc की जो नई भर्ती जारी की गई उसके ऊपर जो है डिस्कशन करेंगे। बहुत सारे साथियों का ये मैसेज था मेरे पास कि सर इसके लिए जो ट्वेल्थ पास है वो एलिजिबल होंगे क्या, तो ये सारी चीजें आप ही हम डिस्कस कर लेंगे भाई, ठीक है। पहले हम इन चीजों को देख लेते हैं। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इंडियन नेवी के अंतर्गत जो ट्रेड्समैन मेट की जो नई भर्ती जारी हुई है उसके बारे में, महाराणा प्रताप यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जो नई वैकेंसी जारी हुई उसके लिए, एसएससी ने नई जो एग्जाम डेट जारी की गई उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। राजस्थान के अंदर पीटीआई भर्ती से संबंधित कौन सी नई अपडेट है उसके ऊपर जानेंगे और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि किस स्थिति में जो है इस VDO रिजल्ट को पुनः जारी किया जा सकता है। और अगर आपके साथ जो है कुछ गलत हो रहा है रिजल्ट को लेकर तो आप इस वीडियो को तो जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहली जो न्यूज आपके लिए मैं रख रहा हूं वो है आपके लिए राजस्थान के अंतर्गत जो ldc vacancy के लिए आप बहुत ज्यादा वेट कर रहे थे। और अगर आपको पता हो तो मैंने पिछले चार दिन पहले इसकी एक अपडेट आपको दी थी एक या दो तारीख को, जिसके अंदर मैंने आपको बोला था कि आगामी पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी जो वैकेंसी है देखने को मिल जाएगी। और आज उस बात को आपके सामने रखे हुए मुझे चार दिन हुए और पांच दिन हो चुका, आप देख सकते हो वैकेंसी भी रिलीज हो चुकी है। तो मैं इसलिए आपको हमेशा कहता हूं कि मैं अपडेट तब ही आपके सामने रखता हूं जब उसका जो है बैकग्राउंड एकदम स्ट्रांग हो, मतलब वो वैकेंसी आने को रेडी हो या उस वैकेंसी के ऊपर अच्छा कार्य चल रहा हो। बाकी दूसरे अदर चैनल की तरह जो है झूठी खबरें बना के व्यूज लेने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपकी साख जो है वहां से फिर डूब जाती है तो फिर आपका दूसरा वीडियो कोई नहीं देखेगा। इसलिए मैं आपके सामने जो अपडेट रखता हूं तो वो एकदम ऑथेंटिक रखता हूं। तो चलिए भाई राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर के अंतर्गत जो है वैकेंसी को देख लेते हैं हम। कनिष्ठ न्यायिक सहायक, कनिष्ठ सहायक तथा लिपिक ग्रेड द्वितीय के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती है तो संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा दो हज़ार बाईस से संबंधित है। तो देखिए राजस्थान उच्च न्यायालय कर्मचारी सेवा नियम दो हज़ार बाईस यथा संशोधित Rajasthan high court staff service rules दो हज़ार बाईस is amended एवं राजस्थान जिला न्यायालय लिपिक वर्ग की स्थापना, मतलब ये जो नियम हैं इसके अंदर जो है इनको ऐड किया गया है। अब अगर आप यहां से इसको देखेंगे ठीक है, कनिष्ठ सहायक तथा राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी तथा राजस्थान के जिला न्यायालय में जो है लिपिक ग्रेड द्वितीय के निम्न उल्लेखित पदों पर भर्ती हेतु निर्धारित ऑनलाइन प्रारूप में ऑनलाइन आवेदन जो है आमंत्रित किए जाते हैं। चयनित अभ्यर्थी निम्न अनुसार दो वर्ष की अवधि तक रुपए जो है चौदह हजार छह सौ प्रति माह पारिश्रमिक पर परिवीक्षित जो भी आपका प्रोबेशन ट्रेनिंग पीरियड होगा उसके अंदर रहेंगे। परिवीक्षा काल सफलतापूर्वक होने के बाद उन्हें नियम अनुसार पे मैट्रिक्स लेवल एल फाइव के अनुसार पे स्केल बीस हजार आठ सौ से पैंसठ हजार नौ सौ रुपए तक देय होगा। तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं कनिष्ठ न्यायिक सहायक के अंतर्गत तो सामान्य के 116 पोस्ट हैं, आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है ईडब्ल्यूएस उनके आपके 32 पोस्ट है, अनुसूचित जाति के आपके इक्यावन है, अनुसूचित जनजाति एसटी इसके 38 है, अन्य पिछड़ा वर्ग के तिरसठ है, अति पिछड़ा वर्ग के 16, तो यहाँ पर आपके टोटल 320 पोस्ट बता रहे हैं। लिपिक ग्रेड जो द्वितीय इसके अंतर्गत आपके राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी में जो रिक्तियां हैं वो आपके देखिए यहाँ पर चार पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के अंदर नहीं है, एससी के अंदर भी नहीं है और किसी के अंदर नहीं है, सिर्फ आप जनरल से हैं तो आप चार पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। कनिष्ठ सहायक की अगर देखा जाए तो जनरल के अंदर पंद्रह है, एससी के अंदर आपके एससी के अंदर आपके जीरो है, ईडब्ल्यूएस के अंदर एक है, ठीक है, एसटी के अंदर आपके दो है, बाकी आपका टोटली अठारह पोस्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो इनको। अब बात आ जाती है आपके जिला न्यायालय में जो रिक्तियां है लिपिक ग्रेड द्वितीय, ठीक है, इसके अंदर गैर अनुसूचित क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो गैर अनुसूचित क्षेत्र के अंदर जनरल के आपके सात सौ अड़तीस पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस के आपके दो सौ अट्ठाईस है, एससी की तीन सौ पंद्रह है, एसटी के आपके दो सौ उनपचास है, और ओबीएस की ओबीसी की आपके जो है तीन सौ सैंतीस पोस्ट है, ठीक है, जो आपके शहर या ट्राइब ट्राइबल जो एरिया है वहां पर आपके नौ पोस्ट हैं, एक सौ नौ पोस्ट आपके एमबीसी के, तो इस हिसाब से आपके उन्नीस सौ पिचासी पोस्ट इसके अंदर है। लिपिक ग्रेड द्वितीय अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो इसके अंदर सत्ताईस पोस्ट है यहाँ पर आपके ई सॉरी जनरल की, ठीक है, ईडब्ल्यूएस के आपके दो है, एससी की पांच है, एसटी की पैंतीस है, इसी हिसाब से आपके उनसत्तर पोस्ट इसके अंदर है। फिर आपके कनिष्ठ सहायक के अंतर्गत जो एक सौ छियासठ आपके अनुसूचित गैर अनुसूचित क्षेत्र के अंदर सामान्य आरक्षित की है, पच्चीस पोस्ट ईडब्ल्यूएस, फिर आपके पैंतालीस एससी, ठीक है, अड़तीस आपके एसटी की है, पचपन आपके ओबीसी की है, और शहर या ट्राइबल ट्राइबल एरिया के आपके तीन है, और एमबीसी के आपके ग्यारह पोस्ट हैं, ठीक है। अगर अनुसूचित क्षेत्र की बात करें तो नौ आपके जनरल की है, ठीक है, ईडब्ल्यूएस की जीरो है, एससी की भी जीरो है, आठ आपके एसटी की है, ओबीसी की जीरो है, और यहाँ पर आपके टोटली सत्रह पोस्ट हैं। तो ये वैकेंसी थी आपके लिए, ठीक है। इसकी जो समय सीमा है वो आपके बाईस आठ से लेकर, ठीक है, एक बजे से जो है अंतिम दिनांक इसकी बाईस नौ तक रखी गई, यानी एक महीने तक आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो आगामी जो बाईस तारीख है इससे आपके स्टार्ट होगा इसके लिए ऑनलाइन आवेदन, और आ, वापस जो है नेक्स्ट आपके जो सितंबर माह होगा बाईस तारीख तक का, वहां पर आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ये आप इसके लिए, और इसका विस्तृत जो विज्ञापन है मैं आपको अलग से एक वीडियो लाके बता दूंगा ताकि ये वाला वीडियो ज्यादा लेंथी ना हो, ठीक है। तो अलग से पूरा आपको इसका नोटिफिकेशन समझा दूंगा मैं। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सूचना की ओर जो कि Indian navy tradesman mate vacancy 112 post है, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं हम। ठीक है, तो इंडियन नेवी ट्रेड्समैन के अंदर आपके जो है जनरल की तैंतालीस पोस्ट है, बत्तीस आपके ओबीसी की, अठारह एसटी की है, सॉरी एससी की, आठ आपके एसटी की और ईडब्ल्यूएस की ग्यारह पोस्ट है। तो टोटली आपके 112 पोस्ट इसके अंतर्गत है। फिर एक एक पोस्ट आपके V H, H H, O H और इस प्रकार से जो अन्य जो भी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है उसके लिए यहाँ पर रखी गई है। ठीक है, अब यहाँ पर दे रखा 52 in number IT trades are eligible for apply for above the mentioned post, इसके लिए वो अप्लाई कर पाएंगे IT के अंतर्गत। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज के ऊपर। नेक्स्ट हमारी जो अपडेट आ रही है, ठीक है, वो है महाराणा प्रताप यूनिवर्सिटी के अंतर्गत नई जो वैकेंसी है उसके रिगार्ड में। ठीक है, तो ये आपके एक अगस्त को जारी की गई वैकेंसी थी। इसके लिए मैं आपको सारा बता देता हूं कार्यक्रम। इसके अंतर्गत आपको कार्यक्रम सहायक, तकनीकी सहायक कृषि, आशुलिपिक थर्ड, वाहन चालक, ठीक है, ये आपके गैर अनुसूचित क्षेत्र के अनुसूचित क्षेत्र के अंतर्गत आपके तकनीकी सहायक कार्यक्रम, आशुलिपिक थर्ड और वाहन चालक की पोस्ट है। इन पदों को आप जो है इसकी डाउनलोड करके नोटिफिकेशन अभी टेलीग्राम से देख सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर आपका पे ग्रेड बयालीस सौ रुपए रहेगा, चौबीस रुपए आशुलिपिक थर्ड और वाहन चालक के लिए दो हजार रुपए रहेंगे। इसके लिए आपका जो अंतिम तिथि है वो आपके 16 सितंबर रखा गया है, तो आप अभी भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, R C A Udaipur dot com पर जाकर इसके लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो भी मैं आपको बता देता हूं, आप चाहें तो यहां से देख सकते हैं। ठीक है, कार्यक्रम सहायक के लिए एटलीस्ट आपके second class BSc, BSc honours या बीएससी एग्रीकल्चर से आपके पास होना चाहिए। ठीक है, अगर आप आशुलिपिक थर्ड की बात करते हैं तो इसके लिए आपके पास सीनियर सेकेंडरी का, ठीक है, होना चाहिए, आप सीनियर सेकेंडरी पास आउट होने चाहिए। इसके अलावा आपके पास ओ लेवल, ठीक है, आपके नीलेट का कोई भी सर्टिफिकेट है या आपके पास कोपा का है या आपके पास कोई भी डिग्री या डिप्लोमा है, ठीक है, कंप्यूटर साइंस के अंतर्गत, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा इन कंप्यूटर साइंस वाले भी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। तो आर भी आपके पास होना जरूरी है, तो ये इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे। वाहन चालक के लिए आपके जो है एट्थ क्लास पास इसके अंदर माना गया है, तो इस हिसाब से आप इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे। चलिए आगे बात करते हैं अब एसएससी के अंतर्गत जो वैकेंसी आपके जो अप्लाई कर रखी थी उसके अंदर जो एग्जाम डेट कुछ जारी की गई है। तो अगर आपके पास टेंथ प्लस टू का अप्लाई कर रखा है वैकेंसी तो टायर सेकंड, टीयर सेकंड के लिए आपके डिस्क्रिप्टिव का जो एग्जाम है वो 18 सितंबर 2022 को होगा। Head constable in Delhi police वाला जो एग्जाम है वो आपके एसएससी के थ्रू करवाया जा रहा है, तो ये आपके जो है दस दस दो हजार बाईस से लेकर बीस दस दो हजार बाईस तक रहेगा। मल्टीटास्किंग स्टाफ की जो वैकेंसी है और एक हवलदार की जो वैकेंसी थी उसके लिए आपका जो सेकंड पेपर का डिस्क्रिप्टिव एग्जाम है वो छह ग्यारह दो हजार बाईस को होने वाला है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वैकेंसी की न्यूज के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं।
अब बात करते हैं हम पीटीआई भर्ती के अंतर्गत कौन सी नई अपडेट है। तो देखो मुश्किल होगा इस बार कंपटीशन, 25 सितंबर को आयोजित किया जाएगा एग्जाम। पीटीआई भर्ती उनतीस उनतीस प्रतिशत अभ्यर्थी जो है बाहरी राज्यों से हमारे युवाओं के लिए बढ़ेगी प्रतिस्पर्धा। पिछली बार जो है तेईस हजार आठ सौ उन्नीस लोगों ने किया था आवेदन, इस साल बढ़े तैतीस हजार लोग जो है नए ऐड हुए इसके अंतर्गत। इसके अंदर अगर देखा जाए तो सामान्य के जो पुरुष है वो सत्रह हजार दस है, ईडब्ल्यूएस के दो हजार सात सौ छियालीस है, एसटी के आपके तीन हजार नौ सौ अस्सी है, एमबीसी के पंद्रह सौ छह, ओबीसी के आपके बारह हजार चार सौ छप्पन है और एससी के तीन हजार इकतालीस है। कुल चालीस हजार सात सौ उनचालीस लोगों ने अप्लाई किया है। महिलाओं की बात करें तो इसके अंदर आपके पांच हजार आठ सौ पांच है सामान्य, ईडब्ल्यूएस के नौ सौ छब्बीस है, एसटी के दो हजार पचपन है, एमबीसी के चार सौ सत्तावन है, ओबीसी के पांच हजार आठ सौ तीस है और एससी के आपके एक हजार एक सौ तिहत्तर है। इस हिसाब से आपके इसके अंदर सोलह हजार दो सौ छियालीस लोगों ने इसके अंदर अप्लाई किया है, ठीक है। और अगर सामान्य की बात करें तो इसके अंदर आपके कुल जो पुरुष और महिला वर्ग है उनके अंतर्गत बाईस हजार आठ सौ बाईस जनों ने अप्लाई किया है। ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर तीन हजार छह सौ बहत्तर है, एसटी के लिए आपके जो है छह हजार सैंतीस है, एमबीसी के उन्नीस सौ चौसठ है, ओबीसी के आपके अठारह हजार दो सौ सत्यासी है और एससी की जो पोस्ट है वो आपके चार हजार दो सौ पंद्रह लोगों ने किया है। तो टोटली आपके छप्पन हजार नौ सौ संतानवे लोगों ने इस प्रकार से अप्लाई किया है। पीटीआई की भर्ती की परीक्षा जो है 25 सितंबर को आयोजित की जाएगी। आवेदकों में कोई फर्जी तरीके से नौकरी लेने का प्रयास करेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, हरिप्रसाद शर्मा का कहना है। आगे बात करते हैं नई अपडेट जो वीडियो भर्ती से संबंधित है इसके ऊपर। देखो इसके ऊपर जो आपने थंबनेल के अंदर देखा वो एकदम सही है, ठीक है। अब मैं आपको इसका पूरा जो मामला है वो समझा रहा हूं। वीडियो भर्ती के अंतर्गत उत्तर कुंजी विवाद मामले में हाईकोर्ट ने मांगा है जवाब। हाईकोर्ट ने ग्राम विकास अधिकारी भर्ती 2021 की उत्तर कुंजी विवाद मामले में पंचायत राज सचिव व राजस्थान कर्मचारी बोर्ड के चेयरमैन सहित अन्य से जवाब देने के लिए कहा है। जस्टिस इंद्रजीत सिंह ने यह निर्देश कुशाल भारद्वाज की याचिका पर दिया है। अधिवक्ता आरपी सैनी ने बताया कि प्रार्थी ने ग्राम विकास अधिकारी यानी एक प्रार्थी ने जो है ग्राम विकास अधिकारी वीडियो पद की जो है मुख्य परीक्षा में भाग लिया था। बोर्ड ने 9 जुलाई 2022 को अंतिम उत्तर कुंजी जो है जारी की थी। उत्तर कुंजी में उसके सही उत्तर को गलत माना व पूर्व में जारी प्रथम उत्तर कुंजी की आपत्तियों का निपटारा भी नहीं किया था। प्रार्थी के चार उत्तर सही होते हुए भी गलत माने गए, जबकि मान्यता प्राप्त किताबों में उसके उत्तर सही माने गए हैं। यदि उसके उत्तरों को जो है गलत नहीं मानता तो उसका भर्ती में चयन होता, ठीक है, अगर माना जाता सॉरी तो उसका चयन होता। इसलिए प्रार्थी के उत्तरों को सही मानकर भर्ती का परिणाम नई सिरे से घोषित किए जाने को जो है डिमांड की गई है हाई वीडियो भर्ती के अंतर्गत। अगर इसके ऊपर वापस बोर्ड ध्यान देता है तो ये जाहिर सी बात है कि इसको अच्छे से जारी किया जाएगा। और ये कहीं ना कहीं इनके अंदर बहुत ज्यादा जो है भागदौड़ रहती है भाई आरएसएमएसएसबी बोर्ड की, तो मैं तो सीधा सा कहूंगा कि अगर आपके साथ भी ऐसा अन्याय होता है तो आप ओपनली जो है हाईकोर्ट की तरफ से इनको जो है जवाब मांगे इनसे, क्योंकि यहां पर काम करने का इनके पास जो तरीका है वो थोड़ा बहुत ही भागदौड़ भरा रहता है। ये जो अभ्यर्थी बाहर हो रहा है, ठीक है, उस वो सही से एग्जाम दे रहा है लेकिन फिर भी वो उस चक्कर में बाहर हो जाता है, क्योंकि इनकी भागदौड़ उनको दुख देती है। तो अगर आपके साथ ऐसा कोई होता है तो आप जरूर हाईकोर्ट के थ्रू अपना जवाब मांग सकते हैं, क्योंकि जो आपका हक है वो आप जो है प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर इसके ऊपर अच्छे से कार्य किया जाता है तो ये वीडियो का रिजल्ट है पुनः सिरे से जारी किया जाएगा और इसके अंदर का जो पात्र अभ्यर्थी थे वो भी इसके अंदर अप्लायर होंगे। ठीक है, आगामी अब बहुत जल्द कंप्यूटर टीचर का वैकेंसी का भी रिजल्ट जारी होने पे है और बहुत सारी जो है गलत संभावनाएं भी इस पे ऊपर जताई जा रही है। ठीक है, तो देखते हैं आप वैकेंसी के रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा कितने आंसरों को आपके लिए गलत माना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और फाइनली बात कर लेते हैं रेलवे ग्रुप डी के लिए जो परीक्षा तिथि है वो जारी कर दी गई है। ठीक है, रेलवे ग्रुप डी की प्रथम चरण के लिए जो परीक्षा है वो आपके परीक्षा का आयोजन 17 से 25 अगस्त तक किया जाएगा और इससे 4 दिन पहले जो है आप अपने जो सिटी है, ठीक है, तो उनको अच्छे से जांच कर पाएंगे, एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो साथियों ये थी आपके लिए आज जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स थी। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। इसी प्रकार नई वैकेंसी की अपडेट, चाहे आप लिमिटेड वैकेंसीज प्राप्त करना चाहते हैं, प्राइवेट सेक्टर की जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, तो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको उसके रिगार्डिंग भी अपडेट जरूर दे सकता हूं। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से आप सभी से अलविदा लेता हूं। मिलते हैं एक और नई धमाकेदार अपडेट्स के साथ। जय हिंद, जय भारत।